आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है siddhant agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये शानदार एडिटोरियल है हिंदुस्तान टाइम्स का। South Asia में future of war क्या होने वाला है। South Asia का दोस्तों यहाँ पे बेसिकली चीन और भारत की बात की गई है। भारत और चीन में कंपैरिजन किया गया है। तो देखिए इसमें यह बताया गया है कि चीन को एक बहुत बड़ी एज है। जिस तरीके से भाई आप देख ही सकते हो कि हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल उसने टेस्ट कर ली, तो जिस तरीके से Innovation technology बढ़ रही है वहां पे, हमारे लिए मुश्किल होगा। तो हमारे लिए मुश्किल कैसे होने वाली है यही हम देखेंगे। टेलीग्राम पे आपको pdf मिल जाएगी। देखिए ये एक्सीडेंट नहीं हुआ, ये एक्चुअली war होगा, कोई बात नहीं। भारत और चाइनीज फोर्सेस, आपको पता ही है कि गलवान वैली में जब भारत और चाइनीज फोर्सेस भिड़े और काफी ज्यादा दोनों तरफ से कैजुअलिटीज हुई, तो ये हमको समझ में आ गया कि देखो यार ये अब फ्यूचर में चाइना के साथ कॉन्फ्लिक्ट होगी ही होगी, क्योंकि चाइना मानने को तैयार नहीं। हालांकि चाइना ये समझ गया कि भाई कॉन्फ्लिक्ट से अच्छा है शांत बैठ जाओ। अभी आप देख ही रहे हैं कि एलएसी के अलोंग चाइना ने भी अपने ईस्टर्न सेक्टर में काफी मिलिट्री तैनात कर दी है और काफी ज्यादा हाई फाई वेपन्स है, टेक्निकली एडवांस्ड वेपन्स है। भारत ने भी ये किया है, भारत ने भी अपनी प्रॉपर मिलिट्री जो है वहां भेज दी है। अभी कोई अच्छा साइन तो है नहीं। तेरह राउंड ऑफ मिलिट्री टॉक्स हो चुकी हैं और कोई भी रिजल्ट नहीं निकला है। और अब देखिए युद्ध होगा तो भारत को भी लॉस है, चाइना को उससे ज्यादा लॉस है। तो ये बड़ी दिक्कत 1975 में ऐसा क्लैश हुआ था और तब यहां पे जाने गई थी, और अब 2020 में यानी कि डेफिनेटली 2020 एक अलग होने वाला है। इसमें एक और चीज बता दूं कि चाइना का सिर्फ भारत से नहीं, चाइना ताइवान इश्यू आप देख ही रहे हैं। पिछले 40 सालों में चाइना और ताइवान का जो रिलेशनशिप है वो सबसे निचले स्तर पे है। ताइवान घबराया हुआ है कि कभी भी चाइना अटैक कर सकता है। ऐसे ही चाइना का south china sea में अब क्लेम बढ़ता जा रहा है। तो चाइना और अमेरिका का, चाइना का सभी के साथ है प्रॉब्लम, सिर्फ भारत के साथ नहीं है। इससे पहले हम आगे बढ़े, हमारे इंस्टा पे ऑफिशियल पेज पे आइए दोस्तों, यहाँ पे हम सारी न्यूज डालते हैं और शानदार वीडियो ऑन डिमांड हमारा कोर्स है, आप इसको अवेल कर सकते हैं। तो अब देखिए एक चीज आप समझ लीजिए कि अब पहले जब दुनिया शुरू हुई तो युद्ध कैसे होते थे। युद्ध वैसे तो जब सिविलाइजेशन टाइम था तब तो इतना नहीं होते थे, लेकिन जो भी युद्ध होते थे, क्योंकि तब तो मेटल भी नहीं था, हाथ से ही लड़े जाते थे, धनुष बाण और उन सबसे बनाए जाते थे। फिर तलवारों का समय आया, फिर घोड़ों को डोमेस्टिकेट किया जाने लगा, तो घोड़ों का यूज, एलिफेंट्स का यूज काफी ज्यादा होने लगा, रथ यूज होने लगे, उच्च क्वालिटी की तलवार, भाले यूज होने लगे। और उसके बाद करते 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 हम कन्वेंशनल वॉर पे आ गए।
जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, technology आई, साइंस बढ़ी, तो हमने एयरक्राफ्ट बनाए। अभी अगर बात करते हैं तो न्यूक्लियर वेपन्स हमारे पास हैं, सबके पास, मतलब सबके पास क्या जितने जो न्यूक्लियर स्टेट्स हैं। एयरफोर्स में कमाल का काम किया गया है, नेवी में कमाल का काम किया गया है। लेकिन दोस्तों अब आने वाले समय में वॉर पूरी तरीके से बदल जाएगा। यहां पे वॉर, यहां पे एक और वॉरफेयर आ गया, साइबर वॉरफेयर, जिस पे मैंने कल एक लेक्चर लिया था कि भारत को अपनी सिक्योरिटी बढ़ानी पड़ेगी। अभी साइबर वॉर चल भी रहे हैं, बहुत सारे हैकर्स जो हैं वो बड़ी क्रूशियल इंफॉर्मेशन जो है वो निकाल रहे हैं, दूसरे देशों के कंप्यूटर्स को टारगेट कर रहे हैं, क्योंकि एक बार आपके इस पूरे ऑपरेशन को ठप्प कर दे, खेल खत्म। आने वाला वॉर पूरी तरीके से चेंज हो जाएगा। ये कन्वेंशनल वॉर की तरह नहीं होने वाला है कि दो देश लड़ रहे हैं, वॉर होगा भी आपको पता नहीं चलेगा। ये हिसाब किताब है। और अगर आर्मी की बात करें, स्पेशली चाइना की बात करें, तो चाइना इस समय रैपिडली इवॉल्विंग डेवलपमेंट फेज में है। चाइना की आर्मी रैपिडली इवॉल्व हो रही है। चाइना यह समझ गया है कि साइंस एंड टेक में ही हमको सबसे ज्यादा निवेश करना है। अमेरिका के कांग्रेशनल रिसर्च सर्विस ने यह बताया कि जो इमर्जिंग मिलिट्री technology है, चाइना और रशिया और अमेरिका की भी, तीनों की, लेकिन इसमें चाइना भी है ना, इसमें लीथल ऑटोनॉमस सिस्टम्स आते हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आते हैं, हाइपरसोनिक वेपन्स आते हैं, डायरेक्टेड एनर्जी वेपन्स आते हैं, बायोटेक और क्वांटम technology आती है। एक एक को समझ लेते हैं। देखिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो मुझे बताने की जरूरत है नहीं, सब कुछ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे ही चल रहा है अभी। एलेक्सा गाना सुना दो, ओके, ऐसे तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो एक बहुत बड़ी की रहने वाली है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अभी भारत में आया नहीं है पूरी तरीके से, दस परसेंट, दस से पंद्रह परसेंट भी नहीं आया है। अगर कोई इसमें स्टार्टअप करना चाहता है, एक साल के अंदर वो करोड़पति अरबपति बन सकता है, लेकिन उसके लिए आपको पैसा चाहिए। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है, प्रोग्रामिंग, आपके पास कार है वो अपने आप चल रही है, आप ऑफिस में बैठे हो तो ऑफिस में बैठे आपने बोला कार आ जाओ, कार आ गई। अब ये अगर वेपन में इस्तेमाल करेंगे तो, तो बड़ा खतरनाक है। जहां पे बोला जाएगा अपने आप, इंसान भी नहीं उसके अंदर, आपका पूरा सिस्टम करप्ट हो सकता है। जहां पे मन होगा वहां पे बम छोड़ दिया जाएगा, रोबोट्स बना लिए जाएंगे, आयरन मैन वाले सूट्स बना लिए जाएंगे, and they will work on artificial intelligence. ऐसे ही ऑटोनॉमस सिस्टम है, ऑटोनॉमस सिस्टम वही unmanned vehicle, unmanned aerial vehicle, drones हो गए, तो ये ड्रोन्स हो गए और बाकी जितने भी व्हीकल्स हो गए, ठीक है, जो ऑटोनॉमस मतलब खुद से चलते हैं, उसमें कोई रहता नहीं है, आप रिमोटली उसको रिमोटली कंट्रोल कर सकते हैं। अब डेफिनेटली उसमें पूरा सिस्टम होता है, सॉफ्टवेयर सिस्टम होता है। हाइपरसोनिक सिस्टम साउंड की स्पीड से दो तीन गुना ज्यादा, हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल जैसे अभी चाइना ने डेवलप की, भारत भी डेवलप कर रहा है, अमेरिका भी डेवलप कर रहा है, लेकिन चाइना टेस्ट कर लिया। Directed energy weapons, biotech, biotech वैसे बोला तो यही जा रहा है कि कोविड चाइना नहीं बनाया, वायरस को इंप्लांट कर दो, कहीं छोड़ दो। देन क्वांटम technology, सबसे ज्यादा ये सब क्वांटम टेक्नोलॉजीज पे ही है, नैनो टेक्नोलॉजीज। तो ये सारी की सारी, ये सारे के सारी technology जो है वो चाइना को काफी ज्यादा बल दे रहा है। तो एक तरीके से वॉरफेयर पूरी तरीके से बदल रहा है और यहां पे एडवांस्ड वॉर फाइटिंग टेक्नोलॉजीज हमको देखने को मिल रही है चाइना की तरफ से। अब आप समझिए कि अगर हम इसको नहीं समझ पाए तो हम गए काम से, हमको इसको समझना पड़ेगा। पीपल लिबरेशन आर्मी, रिफॉर्मेशन हो रहा है उनकी आर्मी का, बड़े बड़े वेपन्स, उच्च क्वालिटी के वेपन्स दिए जा रहे हैं। चाइना के, चाइना के ऊपर हमेशा ये आरोप लगता है ना कि इसके हैकर चोर हैं, चाइना एक तरीके से चोर है। चीन क्या करता है, इसके हैकर्स technology चुराते हैं। इसीलिए तो मैं बोल रहा हूं कि साइबर वॉरफेयर जो है ना वो नेक्स्ट बिग थिंग होगा, सबसे इंपॉर्टेंट साइबर वॉरफेयर ही होगा। वर्ल्ड क्लास मिलिट्री चाइना 2049 तक बन जाएगा, चाहे मैकेनाइजेशन हो, इंफॉर्मेटाइजेशन हो, इंफॉर्मेशन की बात करें, बिग डेटा की बात करें, या अगर चाइनीज मिलिट्री का इंटेलिजेंस हो, ये रिफ्लेक्ट होता दिख रहा है। China networked platform, sensors, weapons जो कि ज्यादा बढ़िया कमांड, इंटीग्रेटेड कमांड और कंट्रोल सिस्टम सपोर्ट कर सकता है, उसको भी डेवलप किया जा रहा है। यानी कि एक तरीके से आप समझिए कि चीन कहीं पे भी वार कर सकता है, स्पेस से भी वो वार कर सकता है और आप कुछ नहीं कर सकते चीन का। ये हो सकता है और ये तब होगा जब हमने कुछ नहीं किया। इसीलिए पूरी दुनिया टेंशन में है। देखिए, अगर आप एक रिस्पॉन्सिबल स्टेट हो जैसे अमेरिका है तो तो ठीक है, फिर तो लगता है कि चलो ठीक है, लेकिन चीन एक बहुत ही बददिमाग स्टेट है क्योंकि वहां पे है डिक्टेटरशिप, वहां पे अथॉरिटेरियन रिजीम है। वो गलत का साथ देगा, वो हमेशा गलत का साथ देता है। पहले ऐसा नहीं था, अब हो गया है। वो आतंकवाद का अगर उसके फेवर में होगा तो आतंकियों को भी बढ़ावा देगा। ह्यूमन राइट्स वायलेशन बहुत ज्यादा देखने को मिलते हैं, तो ये खतरनाक है। चाइना के हाथ में, चाइना को इतनी बड़ी टेक्नोलॉजिकल पावर हम बनने नहीं दे सकते। तो अब वही है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, बिग डेटा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट। बिग डेटा जो है, डेटा किसके पास कितना रहेगा, यही यहां पे मेजर जनरल पी के मलिक बताते हैं कि यही बहुत इंपॉर्टेंट है, यही वॉर विनिंग फैक्टर रहेगा, इसी से ही हम युद्ध जीत सकते हैं। फ्यूचर जिसके पास जितना डेटा अवेलेबल होगा और उसकी प्रोसेसिंग भी बड़ी इंपॉर्टेंट है।
भारत की कैपेबिलिटी इसी पे ही डिपेंड करेगी कि किस तरीके से हाई ग्रेड साइफर, मतलब आ, कैसे ये डेटा को एक तो डिक्रिप्ट कर सकते हैं और कैसे ये डेटा को प्रोसेस कर सकते हैं। एक तरीके से cyber security it is very important, क्योंकि ज्यादातर ये सब डिक्रिप्ट फॉर्म में होते हैं, मतलब इंक्रिप्ट फॉर्म में होते हैं। अगर आप इन डेटा को प्रोसेस कर लें तो आप जीत सकते हो, आपको उनके बारे में पता चल जाएगा। चाइना यही तो करता है ना, चाइना के जो हैकर्स हैं ये मिलिट्री इंस्टॉलेशंस, हॉस्पिटल इंस्टॉलेशन, सब जगह ये टारगेट करते हैं कि इंफॉर्मेशन पता चल जाए, डिक्रिप्ट कर दे पूरा का पूरा डेटा। ये चीज है। चाइना का जो नया एयर सिस्टम डेवलप हो रहा है, सबसे बड़ी बात है China unmanned aerial system develop कर रहा है, बहुत सारे डेवलप कर रहा है, एक नहीं डेवलप कर रहा है। परेड में W Z eight high speed reconnaissance unmanned aerial vehicle हमको देखने को मिला कि इसमें आदमी नहीं है, आप कमांड सेंटर पे बैठ के इस प्लेन को चला सकते हो। कितनी बड़ी बात है। आप समझिए कि हमारी जो एयरफोर्स में बैठेंगे, हमने भी ऐसा नहीं, हमने भी एरियल व्हीकल को डेवलप किया है, लेकिन आप देखिए कि अगर कोई ऐसी आर्मी है जिसमें उसमें आदमी बैठे हुए हैं और एक प्लेन, एक तो क्योंकि ये कंप्यूटर कंट्रोल्ड है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंट्रोल्ड है, तो वैसे इसकी कैपेबिलिटी दस गुना ज्यादा है, एक्यूरेसी हंड्रेड परसेंट है, क्योंकि कंप्यूटर कभी कोई गलती करता नहीं है, तो वैसे भी इससे लड़ना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो आप इससे लड़ोगे कैसे? इनके सिस्टम को करप्ट करके। इसीलिए तो cyber warfare is very important. आपको कंप्यूटर साइंस को हद से ज्यादा, स्पेशली हैकिंग को, एथिकल हैकिंग को you need to promote, course force चलाओ भाई। तो reconnaissance unmanned aerial vehicle China जो है डब्ल्यू जेड एट में, W Z eight high speed reconnaissance unmanned aerial vehicle, ये नया एयर सिस्टम जो है चाइना डेवलप कर रहा है और परेड में दिखाता है। परेड में भाई नए नए वेपन्स दिखाए जाते हैं, कॉम्बैट एयर व्हीकल, फिर चेंगडू जे ट्वेंटी ए, ये aircraft P L A air P L A A F unit जो 2019 में बना था उसी के तहत इसको बनाया गया है। ये नए तरीके के एयरक्राफ्ट है। Shenyang J thirty one multi role combat aircraft project. तो ये सारे के सारे ये मॉडर्नाइज्ड हैं। जस्टिन ब्रोंक बताते हैं कि पी एल ए ए एफ और P L A naval air force अब ये अपने प्रोग्राम चलाएंगे। Unmanned combat aerial vehicle design पे ये काम बहुत तेजी से कर रहे हैं। इंटेलिजेंस सर्वेलेंस, रिकोनेसा और स्टेल्थ मतलब स्ट्राइक और ऑफेंसिव कैपेबिलिटीज बहुत तगड़ी है इनकी, बहुत तेजी से बढ़ेगी।
अब भारत क्या करे? देखिए, भारत को भी टो टू टो खड़ा रहना पड़ेगा। यही माना कि चाइना के पास बहुत सारे बहुत सारे उनके पास पैसे हैं जिसको वो सेना में लगाते हैं, लेकिन भारत भी ये कर सकता है। भारत के पास टैलेंट की कमी थोड़ी ना है। आपको भी साइंस एंड टेक में, लेकिन वही ना कि जो हमारी पॉलिटिक्स है वो बड़ी रद्दी है, दो कौड़ी की पॉलिटिक्स है हमारी। कोई नेता है ही नहीं जिसके पास विजन हो, बस हिंदू मुस्लिम लड़वा दो, इसको कर दो, उसको कर दो, इतनी घटिया पॉलिटिक्स है। यही प्रॉब्लम है। पॉलिटिकल विल आपको चाहिए। साइंस एंड टेक की कोई बात ही नहीं कर रहा है, और लोग भी वैसे ही हैं। लोग भी जो बात करता है कि रोड बनवाएंगे, साइंस एंड टेक पे ध्यान देंगे, मिलिट्री मॉडर्नाइज करेंगे, अगर ऐसा मैनिफेस्टो में हो ना, अरे यार ये सब नहीं बकवास है भाई, मुद्दे की बात करो, तो ये ऐसे नहीं चलता। मैल्कम डेविस बताते हैं कि इसमें एक और चीज है ना कि आप देशों से कोऑर्डिनेट कर सकते हैं, जैसे इंडियन एंड ऑस्ट्रेलियन नेवी ये साथ में काम कर सकती हैं, इनका प्रेजेंस होगा तो हम पीएलए नेवी को काउंटर बैलेंस कर सकते हैं। क्वाड इनिशिएटिव इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत, अमेरिका, चाइना और ऑस्ट्रेलिया, ये चारों मिलके ही चाइना को काउंटर कर सकते हैं, ये चीज है। अब यहां पे एक और इंपॉर्टेंट है कि देखिए, भारत की तीनों कमांड ना इंटीग्रेटेड नहीं है। हमारे यहां प्रॉब्लम यह है कि एक तो तीनों इंडियन सर्विसेज का प्रॉपर इंटीग्रेशन है नहीं, फिर उसके बाद हमारे यहां थ्रेट बेस्ड जो हमारी जो अप्रोच है वो थ्रेट बेस्ड है, कैपेबिलिटी बेस्ड नहीं है। ये चीज है कि आप कितने कैपेबल हो नहीं, कितना खतरा है उसको देख के ये अप्रोच किया जाता है। अब देखिए, इंटीग्रेशन बड़ा इंपॉर्टेंट है, स्पेशली जब आप साइबर, साइबर वॉरफेयर की बात करते हो, साइबर technology की बात करते हो। चाइना ने अपने तीनों आर्मी को ऐसे इंटीग्रेट किया हुआ है। चाइना स्पेस डोमेन्स और इलेक्ट्रो साइबर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स में भी डोमिनेट कर रहा है, और भारत को इस पे ध्यान देने की जरूरत है, क्योंकि जब भारत इस पे ध्यान देगा तभी तो हम वर्ल्ड क्लास मिलिट्री बना पाएंगे। भारत की मिलिट्री शानदार है, ये जो भी हो, लेकिन चाइना को अभी फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस नहीं है। चाइना काफी इन, चाइना की आर्मी काफी इनएक्सपीरियंस्ड है, वो वॉर में हारेगी लेकिन technology से जीत सकती है भाई वो। आप ठीक वैसे ही समझ सकते हो कि कन्वेंशनल वॉर कब जमाना गया। इजराइल है, इजराइल छोटा सा देश, पूरा अरब मुल्क भी अगर उस पर जितने भी पूरा ओआईसी इस्लामिक स्टेट, मतलब organisation ऑफ इस्लामिक स्टेट, अगर इस्लामिक कॉर्पोरेशन पूरे के पूरे अगर ओआईसी भी उसके ऊपर हमला कर देना तो भी इसराइल का कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, क्योंकि उसको technology टेक्निकली बहुत एडवांस्ड है। अब पीएलए को यह पता है कि अगर कन्वेंशनल वॉर को हमको जीतना है तो हमको तीन पे ध्यान देना पड़ेगा, स्पेस, साइबर स्पेस और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डोमेन्स। और 2015 में यह साफ हो गया था कि चाइना इसी पे ध्यान देगा, लेकिन हम इस पे ध्यान नहीं दे रहे हैं। ये चीज है। बीजिंग की स्पेस और काउंटर स्पेस कैपेबिलिटीज बढ़ती जा रही है, उनका इंस्टीट्यूशनल organisation बढ़ता जा रहा है, वो रीऑर्गेनाइज कर रहे हैं। और ये हमारे ये जो रीजन है ना South Asia वाला, इसमें देखने को मिलेगा। भारत की जो करंट डिफेंस स्पेंडिंग है उसकी प्रायोरिटीज क्या है? War fighting, conventional modes of deterrence. हम स्पेस डोमेन, हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डोमेन की बात ही नहीं कर रहे। आपने बजट में देखा है ना, चाइना इसमें बाजी मार रहा है, ऊपर से टू फ्रंट वॉर। अगर चाइना कुछ भी करता है तो पाकिस्तान साथ देगा 110%। पाकिस्तान भले एक पकड़ देश है, लेकिन आप उसकी आर्मी तगड़ी है, मतलब है उनकी आर्मी, हार जाएगी उनकी आर्मी, यकीनन हारेगी, लेकिन अंडर एस्टिमेट हम नहीं कर सकते। तो हमारे पास स्ट्रैटेजिकली मोबाइल फोर्स या लिमिटेड कैपेबिलिटीज हैं और थ्रेट्स हैं हमारे पास काफी ज्यादा। तो इसीलिए भारत को इन सारी चीजों पे स्पेशली साइबर स्पेस और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डोमेन्स पे ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि आगे के वॉर ये कन्वेंशनल नहीं होंगे, ये इन्हीं के ही, इसी पे ही लड़े जाएंगे। हमारा शानदार बैंकिंग का कोर्स है दोस्तों, वीडियो ऑन डिमांड, साढ़े चार सौ प्लस घंटे का कंटेंट है। आप सारा रिकॉर्डेड कोर्स है दोस्तों। आप ये व्हाट्सएप नंबर है और इस पर कॉल भी कर सकते हैं। मैं भी इसमें करंट अफेयर्स सेशन ले रहा हूँ। Thank you so much.